फालो औन वेलकम फ्रेंड्स आज की ये वीडियो Microsoft Excel को ले करके है और Excel में एक खास किसम का वर्मूला है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं बात करें V-LOOKUP की, बात करें H-LOOKUP की इन सब पर हम पहले ही डिसकस कर चुके हैं तो चलिए आयए बात करते हैं number one लिया, अगर मैं यहां से roll number हटाता हूँ, जैसे roll number one हटा दिया, यहां पर nine type कर दिया, तो यहां पर देख सकते हैं, roll number nine वाले का पूरा detail, यानि की total वाला detail आपके सामने है, यह देखें, यह total है roll number nine वाले का, तो इसे आप देख सकते हैं, यह कुछ तरीके से यहां लिखा हुआ है, 131, तो यहां पर 131 ही आया हुआ है, तो यह मैंने कैसे किया, आईए आपको बताता हूँ, पहले यहां से यह चीज़े हटा देता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि यह कैसे किया, चलिए आईए शुरू करते हैं, यहाँ पर D-gate का formula यूज़ करेगा, तो यहाँ पर D-gate का formula जब हम लगाएंगे, तो एक चीज़ ध्यान रखना है, कि यह पूरा heading जो है जरूर आपको लिखना है, heading अगर नहीं लिखेंगे तो D-gate का formula काम नहीं करेगा, तो यहाँ से heading जरूर database यानि कि यही पूरा database हमें कर लेना है, select इस तरीके से select करिएगा, यह पूरा database कर लिया, कॉमा दे दीजे, हम किसको search करना चाहते हैं, अगर आप total करना चाहते हैं, तो total ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर D-gate course में total लिख दीजे, अगर total search करना है, तो अगर आपको chemistry का number देखिएगा, यह जो heading है, उसके साथ-साथ नीचे वाले हिस्से को भी कर लेना है, select कर लिया, bracket को close करिएगा, और आपको अब press करना है, enter और enter प्रेस करते ही, यह जादू हो जाएगा, यह देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर error आगया, error क्यों आया, क्योंकि यहाँ रोल लंबर वन का total कितना आया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं, एक सु सत्तर आया हुआ है, तो इस तरीके से यह काम करेगा, अगर मैं रोल लंबर चेंज करता हूँ, यहाँ पर रहाली जी एट कर दिया, तो यहाँ पर रोल लंबर एट वाले का total है, इसे मैंने red color में कर दि हमें तो रोल लंबर 3 दे दिया, तो 278 यहाँ पर आ रहा है, देख सकते हैं, यह रोल लंबर 3 का total यहाँ पर दिया गया है, इसे भी मैं red color में कर देता हूँ, आप देख सकते हैं, तो इस तरीके से कुछ आप निकाल सकते हैं, यह formula आसान है, उमीद करता हूँ, बात आपके समझने आई होगी है,